दिवरिया हत्याकांच से जुड़ी खबर ये है कि मुख्या आरोपी नवनाथ मिश्रा को गिरफतार कर लिया गया है दूबे परिवार के तीन लोगों के हत्या का आरोपी है आरोपी के निशान देही पर राइफल भी बराबत कर ली गई है प्रेम यादो का ड्राइबर और गरर रहा है नमनाथ मिश्रा प्रेम यादो की हत्या का बदला लेने के लिए की थी हत्या से प्रकाश दूबे सबेट परिवार के चार लोगों के हत्या हुई और बीस आरोपियों को पहले ही जेल भीजा जा चुका है लेकिन मुख्या आरोपि को भी अब गरफटार कर लिया गया है और इसकी दिश्चान देही पर रैफल भी बराबत कर ली गई है प्रेम यादो का ड्राइबर और गरर रहा है नमनाथ मिश्रा अबर को जो घटना हुई थी इसमें एक मुकदमा सत्यप्रकाश दूबे जी के परिवार जनों की तरफ से लिखा गया था सुसंद्धारों में इसको हम लोगों ने अपाया पंजी किया था इस मुकदमे में इससे पहले अभी तक 20 अभ्यूक्तों की गिरफतारी नियोग कर चुके थे आज इसी केस में एक जिसको मुख्य अभ्यूक्त हम इस घटना का कह सकते हैं जिसका नाम नवनात मिश्रा है और यह जो दूसरे पक्षके मुतक हैं उनके साथ में रहता था उनके ड्राइवर और अन्यकारे करता था इसको पुलिस द्वारा गिरफतार किया गया है और इसने अपने बयान में यह एकसेट किया है कि घटना के दौरान यह मौके पर मुझूद था और जो तीन गाउंड फायर राइफल से किया गया था वो इन्होंने ही किया था सटिपकाश दुवे के परिवार पर और इसमें इनकी निशान देही पर जो आला कतल है जो के इस दौरा बरामत कर लिया है